गणपति स्पेशल आपको मेरे चैनल पर बहुत सारी Recipes मिलेंगी, पर आज की रेसिपी कुछ खास है। इस रेसिपी में ना ही हमें दूध चाहिए, ना ही मावा, ना ही घी चाहिए और ना ही गैस जलाने की ज़रूरत है। सिर्फ पाँच मिनट में ऐसे मोदक बनकर तैयार होंगे जो मुंह में जाते ही घुल जाएंगे।
सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। तो चलिए आज की रेसिपी को बनाना हम शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, आज की रेसिपी बनाने के लिए किसी भी थाल या परात में हम लेंगे एक कप मिल्क पाउडर और एक कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि सूखे नारियल का बुरादा मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है। उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे मैंने डाला है आधा कप चीनी यानी कि पिसी हुई पाउडर्ड शुगर। अगर आपके पास पिसी हुई चीनी है तो आप उसका इस्तेमाल कर लीजिए, या तो फिर चीनी को मिक्सर जार में डालकर उसका पाउडर बनाकर भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर चीनी हमने थोड़ी कम डाली है क्योंकि मिल्क पाउडर में भी मिठास होती है, इसलिए थोड़ी सी कम चीनी हम डालेंगे। उसके साथ ही मैंने यहाँ पर ले लिया है मलाई, जो दूध की हम कलेक्ट करते हैं ना मलाई, आज मैंने वही इस्तेमाल की है, बिल्कुल फ्रेश यूज़ की है। और हम इसमें मलाई के डालेंगे दो से तीन बड़े चम्मच। आप चाहें तो स्टार्टिंग में थोड़ी-थोड़ी करके मलाई डाल सकते हैं। क्या होता है, ये जो मिश्रण है इसका हमें आटा लगाकर तैयार करना है और इसका जो आटा है बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। तो आप इस बात का ध्यान दीजिए कि मलाई को थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और ज़्यादा ज़्यादा ऐसे गूंथ कर सेट करेंगे। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो उसके ऑप्शन में आप यहाँ पर चार पाँच बड़े चम्मच या छः चम्मच दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, जितनी भी आपको ज़रूरत लगे। ध्यान से ये जो आटा हमें लगाना है ये सेमी सॉफ्ट होना चाहिए, बहुत ज़्यादा नरम ना हो, इस बात का हम ध्यान देंगे। तो आपने यहाँ पर देखा मैंने तीन से चार बड़े चम्मच मलाई इसमें डाली थी, उसी में ये सारा मिक्सचर बंध गया है बहुत ही अच्छी तरह से। आप देखिए, अब हम जिस तरह से आटे को कैसे गूंथ कर रेडी करते हैं, सॉफ्ट करते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हम इसे दो तीन मिनट के लिए गूंथ लेंगे। और उसके बाद आप देखेंगे इसका जो टेक्सचर है बिल्कुल ही सेट हो चुका है। थाल और परात को इसने पूरी तरह से छोड़ दिया है। और फिर इसके बाद हम इसे दो तीन मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे ताकि हमारा जो ये आटा है, जो मिक्सचर है, ये सेट हो जाए। दोस्तों, गणपति के समय में अक्सर कई बार हमारे पास समय की कमी के कारण या फिर कई लोग जो कुकिंग नहीं जानते हैं उनके लिए ये वाली रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट रहेगी। आप झटपट से कभी भी मोदक का भोग बना के गणपति बाप्पा को भोग लगा सकते हैं। और ये मोदक इतने टेस्टी बनते हैं, बिना घी बिना खोहा। इसका जो टेक्सचर है वो भी बहुत अच्छा आता है और इसका फ्लेवर कमाल का आता है। तो अब हम यहाँ पर दो तीन मिनट के बाद इस मिश्रण को मोदक के मोल्ड में डालकर सेट कर लेते हैं। वैसे आप चाहें तो इसके लड्डू भी बना सकते हैं बहुत आसानी से।
पर हम गणपति बाप्पा का भोग बना रहे हैं तो यहाँ पे मैंने मोदक मोल्ड ले लिया। इसमें इस तरह से मिश्रण को डालेंगे और अच्छी तरह से प्रेस करेंगे और उसके बाद हमारे मोदक बनकर तैयार हो जाएंगे। मोदक मोल्ड बड़े ही आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं, तो आप इस तरह से सभी मोदक को बनाकर तैयार कर सकते हैं। लास्ट में हम इसे थोड़ा सा केसर के साथ गार्निश करेंगे और हमारा मोदक का भोग बनकर पूरी तरह से तैयार हो चुका है।